नमस्कार दोस्तों, तो जैसा कि आपको पता है कि Punjab & Haryana high Court के स्किल टेस्ट की फाइनल डेट जो आ चुकी है 27 फरवरी से वो स्टार्ट होने वाले हैं टेंटेटिवली। तो अब बात करते हैं कि कैसे हम एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं हमारी जो स्टेनोग्राफी है उसके अंदर, उसके टाइपिंग स्किल्स के अंदर जो हम इस, अपनी एक्यूरेसी जो बढ़ा सकते हैं उसके अंदर क्या-क्या फैक्टर काम करते हैं। तो पिछली वीडियो में आपने देखा पिछले पार्ट वन के अंदर कि मैम ने आपको बताया कि कौन से वर्ड्स कैपिटल होंगे और कौन से वर्ड्स स्मॉल। लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन से वर्ड्स हमेशा Comma एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि देखिए Comma की वहां पर एक नंबर काटा जाएगा, तो ब-, अगर आपको 10 जगह भी Comma मिला तो इसका मतलब 10 नंबर कट चुके हैं और एक्यूरेसी बड़ी कम हो गई, क्योंकि यहाँ कोई हाफ मिस्टेक नहीं है। अगर हाफ मिस्टेक्स के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आई बटन में मैंने इस वीडियो का लिंक, अ, लिंक दिया है जिसका मैंने बताया था कि कौन-कौन से वर्ड्स पे और कौन-कौन से मिस्टेक्स काउंट की जाएंगी आपकी, उस बारे में डिटेल में। चलिए इस वीडियो को लंबा नहीं खींचते हुए मूल बात पर आते हैं कि कैसे Comma इंप्लीमेंट करते हैं। Steno RJ की पूरी टीम ने और मैंने और चांदनी मैम ने मिलकर कुछ पीडीएफ रेडी किए हैं जहां पर ये आपको बता सकते हैं कि आप अच्छे से समझ सकते हैं कि कौन से वर्ड्स कैसे कैसे Comma एक्सेप्ट करते हैं। देखिए पहला जो, अ, लिस्ट आप देख रहे हैं ऊपर, जो ये टेबल देख रहे हैं, इसमें मैंने टेबल में वो वर्ड्स, अ, सम्मिलित किए हैं, वो वर्ड्स सेलेक्ट किए हैं जो वर्ड्स सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग के तुरंत बाद Comma लेते हैं, जैसे सर, सो, स्टिल, यट, इस तरीके के जो वर्ड्स हैं ये लेते हैं। दूसरे जो कॉलम में आप देख रहे हैं, बाकी के दो कॉलम यहाँ पर देख रहे हैं, ये एडजेक्टिव है एक्चुअल में, क्योंकि आपको पता है कि एल वाई से एडजेक्टिव हो जाता है वर्ड, है ना। तो इसके बाद जो ये एडजेक्टिव वाले वर्ड्स हैं ये पूरे वर्ड्स हमेशा Comma लेते हैं, जैसे firstly, lastly, thirdly, undoubtedly, unfortunately, इस तरीके के जो वर्ड्स हैं ये हमेशा Comma एक्सेप्ट करते हैं। आगे मैंने सारे वर्ड्स की जो भी लिस्ट है हो सकते थे जितने भी मैं कवर कर सकता था, जितने भी फॉर्मेट में कवर कर सकता था, वो सारे मैंने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। चलिए आगे और बढ़ते हैं, फ्रेजेस को लेते हैं, क्योंकि फ्रेजेस बड़ा मेजर रोल प्ले करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर सेंटेंसेस जो फ्रेजेस में आते हैं, ठीक है, उनमें हम लोग फंस जाते हैं, तो इसलिए हमको वहां पर थोड़ा और अच्छे से प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। तो देखो प्रैक्टिस के साथ साथ ये चीज सुधरेगी। तो जैसे अब मैं फ्रेजेस लेता हूं एज वी नो, अभी एज वी नो के मतलब तुरंत बाद Comma नहीं आएगा। एज वी नो का मतलब है as we know about the matter Comma, इस तरीके से लगेगा। इसके बाद जैसे as I see it at the moment, on the contrary, इन वाले सेंटेंसेस सारे हमेशा जैसे इन द फर्स्ट प्लेस, इसके बाद तुरंत Comma लग जाता है कई बार, ठीक है, और इन द कॉन्टेक्स्ट, इस संदर्भ में Comma, ठीक है। तो ये चीजों को आप जब देखेंगे सेंटेंसेस के अंदर, जितने भी दिन आपके पास बचे हैं उसमें, तो आप अच्छे से इन चीजों को कवर कर पाएंगे। जैसे एज वाला देखा आपने, इन वाला देखा, ऑन वाला देखा आपने, बाद टू वाला देखिए, जैसे to that extent, to a large extent, तो इनके बाद हमेशा Comma एक्सेप्ट करते हैं। अब देखिए ये बात तो हो गई फ्रेजेस की, रोजाना आप करेंगे। एक मैं आपको दो इंपॉर्टेंट चीजें बता दूं, ये जो डेट का फॉर्मेट होता है, जैसे on D D M M Y Y Y Y, इसके तुरंत बाद हमेशा Comma लगेगा, और ऑन डी डी मंथ का नेम अगर आ जाता है बीच में तब आपको Comma लगाना है। जैसे 18 जनवरी Comma 1999, 1912, जो भी है आपका, ठीक है। उसके बाद वी आर हेंस के एक चीज आपको बता दूं, नेमली और देयरफॉर, ये दो वर्ड ऐसे हैं जो सेंटेंस के अगर बीच में भी आएंगे तो दोनों तरफ Comma लेंगे, यानी नेमली के दोनों तरफ Comma लगेगा और आपके देयरफॉर के दोनों तरफ Comma लगेगा। लेकिन अगर एंड के बाद देयरफॉर आता है तो एंड के बाद देयरफॉर आके फिर Comma लगेगा, एंड के इस तरफ Comma नहीं लगेगा। सेम नियम काम करेगा नेमली में।
अगले कुछ रूल्स हमको समझने हैं, जैसे एट द वाले और ये फॉर द वाले जो सेंटेंसेस हैं इनमें कुछ रूल्स मैं आपको समझा देता हूँ कॉमा से रिलेटेड, जो इस पीडीएफ में आप देख पा रहे हैं नीचे की तरफ यहाँ पर, ठीक है। कुछ ये है कि अगर कोई sentence, if a sentence start with if, it will surely take a comma before second sentence. If वाला कंडीशन वाला सेंटेंस होता है, जिसे मैंने एग्जांपल दे रखा है, if you want to learn comma you have to practice, अगर आप सीखना है तो आपको, ठीक है, यहाँ पर कई बार लोग देन भी यूज कर लेते हैं, तो अगर देन यूज कर लें टी एच ई एन वाला तो कॉमा नहीं लगेगा। अगला रूल है if a sentence start with in, in 1947 comma, normal सी बात है, मैंने आपको पहले ही बताया। If then comes after if there will be no comma use, कोई कॉमा यहाँ पर यूज में नहीं आएगा अगर देन में आता है, मैंने आपको बताया। The comma is use for a short और slight pause to separate words in a list but it is avoided before end. End के जो है पहले और बाद में कॉमा एडमिटेबल नहीं है, जैसे कि आप सेंटेंस में देख सकते हैं, everything they will give me food comma cloth and salary. Comma is use to separate adverb clause when it is followed by main clause. When the train arrives comma we shall board it, ठीक है। Comma is use to separate question tag from the sentence, ये आपको अच्छे से मालूम है, SSC की जब आप प्रिपरेशन करते हैं तो क्वेश्चन टैग वाले क्वेश्चंस में कॉमा लगता है। और comma is used after word of address, Priya comma bring me some fruit, ये थोड़ा एडवांस हो जाता है लेकिन इस तरीके का देखने को मिलता नहीं है, बट ये तो ये पीडीएफ के सारे जो लिंक हैं, सारे जो सभी पीडीएफ एक ही पीडीएफ में मैंने इनको सम्मिलित किया है, तो इनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर Steno RJ की आप लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं लीगल डिक्टेशंस की, तो मुझे नीचे जो ग्रुप है उसमें मैसेज कर सकते हैं और आपको फर्दर क्लासेस दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं इस वीडियो के पार्ट थ्री में, जहां पर आप कुछ इंपॉर्टेंट लीगल वर्ड्स के बारे में आपको मैम बताएंगे।